इन दिनों कोरोना के अलावा सोशल मीडिया पे कोई और भी छाया हुआ है और वो है पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर वक़ार यूनुस। पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर वक़ार यूनिस गुरुवार रात से लेकर अब तक चर्चा में हैं। ये चर्चा वक़ार यूनुस के ट्विटर अकाउंट के लाइक सेक्शन दिख रहे एक पोर्न वीडियो को लेकर शुरू हुई है। गुरुवार रात से ही लोग वक़ार के ट्विटर अकाउंट से उस वीडियो को लाइक किए जाने वाले स्क्रीनशॉट शेयर कर रहे हैं, जिस पर वक़ार ने ट्विटर संदेश जारी करते हुए अपनी सफाई पेश की है। इस संदेश में वक़ार ने दावा किया है कि किसी ने उनका ट्विटर अकाउंट हैक कर लिया है और ऐसा पहले भी कई दफ़ा हो चुका है और अब इससे परेशान होकर उन्होंने सोशल मीडिया छोड़ने का भी ऐलान किया है।
सुबह जब मैं उठा तो किसी अल्लाह के बंदे ने मेरा ट्विटर हैक करके तो नहायती नाजेबा, नहायती बेहुदा वीडियो को मेरे अकाउंट से लाइक किया हुआ है। तो ये बड़ी शर्मनाक बात है और बड़े अफसोस की बात है और बड़ी तकलीफ़ बात है मेरे लिए भी और मेरी फैमिली के लिए भी। आ, मैं समझता था सोशल मीडिया या ट्विटर एक इंटरेक्ट करने का तरीका है जो कि अपने अपने जानने वाले, अपने पहचानने वालों को इंटरेक्ट करने का तरीका है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस इंसान ने पहली दफ़ा नहीं किया, ये पहले भी हो चुका है। तो मेरा ख़्याल है कि <laughs> ये आदमी तो ये ये इंसान तो बाज़ नहीं आएगा। तो मैंने डिसाइड किया है कि आज के बाद मैं सोशल मीडिया पे नहीं आऊँगा, क्योंकि मुझे मैं अपनी फैमिली ज़्यादा अजीज़ है, मुझे अपने घर वाले ज़्यादा प्यारे हैं। तो आज के बाद आप मुझे सोशल मीडिया पे नहीं देखेंगे। I am sorry अगर किसी की किसी को तकलीफ़ हुई है इस बात से।
Waqar Younis Pakistan cricket team के कैप्टन रह चुके हैं। उन्होंने सत्तासी टेस्ट क्रिकेट मैचों में तीन सौ तिहत्तर और दो सौ बासठ एक दिवसीय मुकाबले में 416 विकेट लिए हैं। वक़ार और क्रिकेट के भगवान माने जाने वाले सचिन तेंदुलकर ने उन्नीस सौ उननब्बे में कराची के नेशनल स्टेडियम में अपने इंटरनेशनल करियर की शुरुआत एक ही दिन की थी। सचिन तब केवल 16 साल के थे और वक़ार एक दिन बाद ही 18 साल के होने वाले थे। तब पाकिस्तान के अखबारों में भी सचिन कोई खास चर्चा में नहीं थे, सिवाय इसके कि क्रिकेट इतिहास में वे सबसे छोटी उम्र के खिलाड़ी थे। वक़ार की तारीफों से पाकिस्तानी अखबारों के पन्ने भरे पड़े थे कि किस तरह इस युवा गेंदबाज ने भारतीय बल्लेबाजों के नाक में दम कर रखा था। अखबारों में कहा गया था कि उन्होंने कई बल्लेबाजों के हेलमेट पिचक दिए हैं और चार विकेट चटकाकर अपने टेस्ट करियर का दमदार आगाज किया था।
यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।